बंद्रह हजार साल से भी पहले की बात है इमालय के उपरी इलाकों में अयोगी अब एक योगी प्रकट हुए कोई नहीं जानता था कि वो कहां से आए उनके पूरवजों के बारे में भी लोग अजान थे लेकिन वो बड़े अद्बुत थे इसलिए लोग उनके आसपास जमा होने लगे उन्हें किसी चमतकार की उम्मीद थी पर उन्होंने कुछ भी रही किया वो बस यूँ ही बैठे रहे बेलकुल स्थे है सिर्फ साथ लोग ही वहां रुके रहे ये साथ लोग समझ गए कि बस यूँ ही बैठे रहना अपने आप में एक चमतकार है क्योंकि ऐसा तभी संभव है जब कोई इनसान अपनी भौतिक प्रकृती से परे चला जाए उन लोगों ने उनसे प्रार्थना की आपके पास जरूर कोई ऐसा ज्यान और अनुभव है जिसके हम कलपना भी नहीं कर सकते कृपया हमें भी सिखाई योगी ने तैयारी के लिए उन्हें कुछ साधना दी और कहा तुम लोग खुद को तैयार करो वो लोग तैयारी करने लोग अन्य सानों में बदल और साल तशकों में इस तरह 84 साल बीत दे एक दिन उन्होंने देखा कि ये सातों लोग दमक रहे थ पात्र बन चुके थे मानवता को पहली बार यह याद दिलाया गया कि प्रकृती के नियम आपको हमेशा के लिए बांध कर नहीं रख सकते हैं अगर आप कोशिश करते हैं तो आप इन नियमों के परे जा सकते हैं उन्होंने वहां तक पहुचने के तरीके भी बताए उन्हो झाल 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